शुक्रवार को गोल घर के गांधी परतिमा के समक्ष संयोजक All India किरकेट संग गर्ष समीती राणा सुनील के नेतरूत में किरकेट खिलाणियों ने गोरखपूर किरकेट संग और उतर परदेश किरकेट एसेसिशन के खिलाब सड़क पर उतर कर विरोत परदर्शन किया और ग गोरखपूर किरकेट संग और UPCA में व्याप्त भरष्टाचार के खिलाफ आज हम सड़क पर उतर कर परदर्शन कर रहे हैं अगर गोरखपूर किरकेट संग और UPCA के खिलाफ जाच शुरू नहीं हुई तो हमारा अंदोलन और भी उगर होगा इस समद में गोरखपूर न अबस नहीं हुई कि अथूछ था था आइज जाओ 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 कि इस ए जिक है यू पी-सीए का विरोधा है आज रेली है हम लोगों का अंडर 19 जो गोरकपूर की टीम थी पिछले साल की चैंपियन रही इस साल पूरे जोन में हार के बाहर हो गई इसी तरह से रंजी टॉफिक की पोजीशन है यूपी सीए का 5 साल से वो कहां है धरातल पे पता नहीं लगता है 23 का कोई धरातल पता नहीं लगता है अखिर उसमें क्या छिपा हुआ है कभी ये नाम डिकलियर करते नहीं है आप कभी भी देखेंगे गोरकपूर की टीम कभी किसी को नाम नहीं देती कौन सा प्लेयर डिस्टिक खेलेगा कौन सा प्लेयर चोन में जाएगा कौन सा है ये कभी नहीं पता लगता यह समझ में नहीं आता, यही काम UPCA करती है, दोनों का एकी जैसा है, इस साल लखनों में नाम डेकलियर हुआ, गोड़पुर नाम में आखिर जियनतिवारी सफिक सिद्ध की पैसा लेते हैं, तभी तो नाम डेकलियर नहीं कर रहे हैं, आखिर पैस को क्यों नहीं दे रहे हैं कहीं नोटिस चिपका के हो नहीं रहे हैं, आज हम लोग बिल्कुर रेजलूस निकालेंगे, राजिव सुकला जी द्वारा सनरच्छित है, यह पूरा एसोसियेशन, हम लोग उनके खिलाप पूरी तरह से मुहीम चलाएंगे, जीयनतिवारी सफिक सिद्ध की, अकरम सैफिय दिबीर सिंग और राजिव सुकला इसमें सबसे बड़ी कड़ी हो चुके हैं, उन्होंने हमेशा उनको सनरच्छन दे रखा इस तरह से, कि गुंडागर्दी करो, क्रिकट माफिया गीरी करो, मेडिकल लेके खा जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए हम यह यहां पे उतर हैं, हमने एके पांडे जी को एक जाज डीम सहाब ने दिया है, कल हम उसको भी लेने जाएंगे, देखें उसमें क्या है, रिपोर्ट में क्या है, कि जीसिये के खिलाब, उसके बाद हम मुख्मंत्री निवास पे अगले सुमवार को डिकलेर करते हैं, कि मुख्मंत्री क्यों, यह ताउन हाल से लेकर के बैंकरोड होते हुए, सिनेमा होते हुए, गोल घर होते हुए, हम लोग जाएंगे राणी लच्मिबाई पार्क में, वहाँ पे अपना समाप्त करेंगे